हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप वेब ब्राउज़र में इस एड्रेस को एंटर करके मेरे चैनल तक पहुंच सकते हैं और सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके जो भी मैं लेटेस्ट वीडियोस अपलोड करता हूं उसकी इन्फॉर्मेशन आप अपने मेल बॉक्स में ईमेल से ले सकते हैं। इसके अलावा जब आप वीडियोस देख रहे होते हैं तो यहाँ पे भी सब्सक्राइब बटन है, इसको क्लिक करके भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ट्विटर या फेसबुक से कनेक्ट होना चाहते हैं और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन चाहते हैं कि आपको सबसे पहले उसके बारे में पता लगे तो आप मेरे फेसबुक पेज के साथ कनेक्ट होके ये इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। मैंने कुछ ब्लॉग बनाए हैं और आप इस लिंक को क्लिक करके या वेब ब्राउजर में Jagvinder Singh dot blogspot dot com को एंटर करके भी ब्लॉग तक पहुंच सकते हैं और यहां से स्क्रॉल डाउन करके देखिए, किसी भी लिंक को क्लिक करके आप कोई भी Video वॉच कर सकते हैं। तो इस शॉर्ट मैसेज के बाद चलिए Video को कंटिन्यू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस Video में हम जानते हैं Distance Vector Routing Protocols या RIP में Loop Preventions के दो और methods. Distance Vector Routing Protocols या उसका एक एग्जांपल Routing इंफॉर्मेशन Protocol या RIP Loop Preventions के लिए कुछ और मैकेनिज्म्स या मेथड्स को भी यूज करता है, जैसे कि Triggered Updates और दूसरा है poison reverse. Routing information protocol by default अपने अपडेट टाइमर के अकॉर्डिंग अपने नेबर्स को अपडेट सेंड करता है, लेकिन Triggered Update में जैसे ही कोई राउट फेल होता है या network फेल होता है तो नेक्स्ट पीरियोडिक अपडेट तक वेट नहीं किया जाता। उसकी जगह इमीडिएटली एक अपडेट उस फेल्ड network के बारे में अपने पड़ोसियों को RIP स्पीकिंग Router सेंड कर देते हैं। तो इसका बेनिफिट ये होता है कि फेल्ड राउट की या फेल्ड network की इंफॉर्मेशन बहुत जल्दी से इंटरनेटवर्क में फैलती है। Poison Reverse रूल ये स्पेसिफाई करता है कि जैसे ही network के राउटर्स को किसी फेल्ड network या फेल्ड राउट की इंफॉर्मेशन मिले तो वो ये अपडेट पूरे network में या इंटरनेटवर्क में फैला दें, यानी कि फेल्ड राउट की इंफॉर्मेशन जल्दी से जल्दी पूरे network में या इंटरनेटवर्क में पहुंचा दी जाए और बेशक से इसके लिए उसे Split Horizon रूल को भी ब्रेक करना पड़े, क्योंकि लास्ट Video में हमने पढ़ा था Split Horizon रूल ये स्पेसिफाई करता है कि जहां से आपके पास अपडेट आई है, जिस इंटरफेस से आपके पास अपडेट आई है उसी इंटरफेस पे बैक आप उस अपडेट को सेंड नहीं करेंगे, लेकिन अगर बैड न्यूज़ है आपके network में, यानी कि कोई network फेल हो गया है, तो उस केस में आप उस न्यूज़ को बैक उसी Router को भी सेंड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके हैं जिनकी मेथड से हमारे distance vector routing protocols loops को प्रिवेंट करते हैं। चलिए इन्हें भी हम एनिमेशन से जानते हैं। तो ये वही टोपोलॉजी आपके सामने है जो हमने लास्ट वीडियोस में भी यूज़ की थी। मान लीजिए पहले की तरह हमारा 192.168.1.0 वाला network फेल हो गया और फेल होते ही इस Router ने इसे अपने Routing टेबल से हटा दिया।
और इसे मार्क कर दिया विद द मैट्रिक 16, यानी कि इन्फिनिटी मैट्रिक के साथ इसे मार्क कर दिया और अनरीचेबल इसे बता दिया। अब ये Router नेक्स्ट पीरियोडिक अपडेट तक इसका इंतजार नहीं करेगा कि कब अपडेट टाइमर खत्म हो और इस अपडेट को अपने नेबर्स को पहुंचाया जाए। ये इमीडिएटली एक Triggered Update अपने नेबर्स को भेज देगा। तो इस केस में Router ए का सिर्फ एक ही नेबर है, नेबर बी। तो नेबर बी के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी कि Router ए के साथ अटैच 192.168.1.0 वाला network फेल हो गया है। वो इस इंफॉर्मेशन को अपने Routing टेबल में अपडेट कर लेगा और साथ ही साथ इसे मार्क कर लेगा विद अनरीचेबल मैट्रिक यानी कि 16 हॉप के साथ। और ये भी अपडेट्स के लिए नेक्स्ट अपडेट टाइमर तक इंतजार नहीं करेगा और इस बैड न्यूज़ को फैलाने के लिए इमीडिएटली इंफॉर्मेशन network के सभी राउटर्स तक पहुंचाने की कोशिश करेगा। तो इसके साथ दो राउटर्स अटैच हैं, Router ए और सी, तो दोनों के पास ये इंफॉर्मेशन भेजेगा। Router सी को तो ये वैसे भी इंफॉर्मेशन भेजेगा ही भेजेगा, लेकिन Router ए के केस में Split Horizon रूल बोलता है कि ये इंफॉर्मेशन इसे वापस ए को नहीं सेंड करनी चाहिए, लेकिन क्योंकि ये बैड न्यूज़ है, network फेलियर की न्यूज़ है, तो इसे वापस Router ए को भी ये सेंड करता है और दोनों के दोनों कुछ टाइम तक इस इंफॉर्मेशन को अपने Routing टेबल में रख के इसे Routing टेबल से हटाने के प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो इस Video में हमने Routing इंफॉर्मेशन Protocol या RIP के दो और Loop Prevention मैकेनिज्म्स के बारे में जाना, जो कि हैं Triggered Updates और Poison Reverse. तो इस Video में इतना ही। Thanks for listening.